तो क्या iQOO Z nine भी पिछले साल के iQOO Z seven जैसे एक महीने में गायब हो जाएगा? इससे पहले गायब हो जाए भाई साहब खरीद लो, और खरीदने से पहले ये सारे पॉइंट जो मैं बात करने वाला हूँ ये भी सारे सुन लो, क्योंकि इस फोन को यूज करते हुए अब काफी ज्यादा टाइम हो गया, आपको अच्छे से सारी चीजें संक्षिप्त में नहीं फुल बताने वाले, तो फुल आपको वीडियो देखनी है ताकि कोई भी डाउट इस फोन के रिगार्डिंग ना रहे। तो चलिए
चलिए चलिए चलिए
कार्यक्रम शुरू करते हैं। नाउ सबसे पहले बात करें प्राइसिंग के बारे में, तो प्राइसिंग मेरे को बहुत अच्छी लगी इसकी। आपको अंडर ट्वेंटी थाउजेंड में भी दो हज़ार का डिस्काउंट मिल जाता है, कभी कभी डेढ़ हज़ार का हो जाता है, तो अट्ठारह हज़ार में आठ जीबी रैम एक सौ अट्ठाईस जीबी वाला वेरिएंट मिल जाएगा। और आपको मैं एडवाइस करूंगा दो सौ छप्पन जीबी वाला लेना चाहे तो ले सकते हैं, अदरवाइज बजट रेस्ट्रिक्ट हो रहा है तो एक सौ अट्ठाईस में आपके पास हाइब्रिड सिम स्लॉट का भी ऑप्शन है, तो कोई दिक्कत नहीं। बट कलर में बोलूंगा हाँ भाई ये ब्रश्ड ग्रीन वाला कलर ज्यादा प्यारा लगता है, क्योंकि ब्लैक वाला थोड़ा सा कॉमन हो गया। कुछ नया ट्राई कीजिए, जीवन में हरियाली होनी चाहिए, कलर वाली, दूसरी हरियाली नहीं, एक गंदी सोच वालों को जिंदा ना।
गंदी सोच वालों को जिंदा।
सबसे पहले फोन के इन हैंड फील के बारे में बात करूं ना, बहुत ज्यादा ऐसे प्रीमियम क्वालिटी का तो नहीं है, क्योंकि यहाँ पर ग्लास बैक देखने को नहीं मिलेगा, प्लास्टिक बैग देखने को मिलता है, मैट फिनिशिंग के साथ आता है, फिंगरप्रिंट स्मजेस नहीं लगते हैं। लेकिन इसका जो पैटर्न है ना, ये जो डिजाइन है ब्रश टाइप का, बहुत सुंदर लगता है। अगर आप विदाउट केस यूज करते हैं तो मजा आएगा। लेकिन कंपनी वालों को ना अब थोड़ा केस पे ध्यान देना चाहिए। केस वही पीला पड़ने वाला ट्रांसपेरेंट वाला दे देते हैं, तो कंपनी वालों की सोच भी इस केस से ज्यादा बदलनी चाहिए, क्योंकि जब सोच बदलेगी तभी तो फोन का लुक बदले। लेकिन एज सच बिल्ड में ऐसा कोई नहीं दिक्कत है कि भाई साहब बेंड करने पे टूट जाएगा या बहुत जल्दी स्क्रैचेस आ जाएंगे। प्लास्टिक फ्रेम्स भी आज आपको मिल जाते हैं मैट फिनिशिंग के साथ। Volume button and power button की प्लेसमेंट भी सही है, आराम से हाथ पहुंच जाता है। लेकिन अगर आप एक हाथ से फोन यूज करते हैं ना, तो फोन इतना छोटा नहीं है कि एक हाथ से आराम से यूज कर लोगे, दूसरा हाथ लगाना ही पड़ेगा। तो कॉम्पैक्ट फोन की श्रेणी में ये नहीं आएगा। और थोड़ा बॉक्सी सा डिजाइन भी है, तो दो हाथ से यूज करोगे ना, चलाने में मजा आएगा। ऑल्दो फोन में आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिलती है, लेकिन वेट एज सच बहुत ज़्यादा नहीं है, जस्ट एक सौ नवासी ग्राम्स है। एंड वेट बैलेंस भी यहाँ पर काफी अच्छा खासा है, हेवी ड्राइवर नहीं लगेगा आपको।
हेवी ड्राइवर नहीं लगेगा।
साथ ही साथ हाइब्रिड सिम स्लॉट का ऑप्शन मिलता है, मतलब दो सिम या एक सिम एक एस डी कार्ड लगा सकते हैं। I P fifty four की रेटिंग भी मिल जाती है। एंड स्टीरियो स्पीकर सेट मिलते हैं, जो मैं बोलूँगा लाउड है, अच्छी खासी आवाज की क्वालिटी भी आ जाती है, कोई दिक्कत नहीं है, सुनाई देगा। अगर आप मूवी सुन रहे हो तो डायलॉग अच्छे सुनाई देंगे, इनकॉग्निटो मोड में कम करके सुन रहे हो तो वो भी सुनाई देगा, मतलब पढ़ाई वाली चीज।
नहीं, झूठ बोल रहा है।
इसके अलावा हैप्टिक्स आपको ओके ओके मिल जाएंगे, वो टक टक वाले नहीं मिलेंगे। साथ ही साथ इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है, जो बहुत ही fastly accurately all the time work करता है। एंड इस रेंज में भी इन डिस्प्ले मिल रहा है तो मजा और आ जाता है। और ये जो मजा है ना, हम पूरे यूट्यूब कम्युनिटी में देना चाहते हैं, क्योंकि ऐसे रिव्यूज आपको शायद कहीं और नहीं मिलेंगे। तो आपको चैनल को SUBSCRIBE कर देना है ढाकी चिकी, क्योंकि यहाँ पर तगड़े तगड़े ऑनेस्ट ओपिनियन आपको मिलेंगे सभी फोन्स के। ओए और एक और चीज़ है, जस्ट ये कैमरा वाला जो पार्ट है ना, ये आपको ग्लॉसी सरफेस का मिलता है। कभी कभार इसमें थोड़े से जो है फिंगरप्रिंट स्मजेस लग जाते हैं और धूल इकट्ठा हो जाती है, तो थोड़ा साफ करते रहना पड़ेगा। लेकिन इसके अलावा बिल्ड क्वालिटी मेरे को कोई शिकायत नहीं है, जिस रेंज में आ रहा है आने वाले तीन चार साल आराम से चलेगा, उससे ज्यादा भी चलेगा अगर आप ढंग से चलाएंगे। और अगर बात करें डिस्प्ले के बारे में तो एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी मिलता है, थ्री हंड्रेड हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट जो इंस्टेंटेनियसली बारह सौ हर्ट्ज तक चले जाता है। साथ ही साथ प्रोटेक्शन जो डिस्प्ले में यूज की गई है ना, पहली चीज ड्रैगन ट्रेल की है, तो बहुत ज़्यादा अच्छी प्रोटेक्शन नहीं है। गोरिल्ला ग्लास से थोड़ी कम प्रोटेक्शन बोल लीजिए। तो मैं आपको बोलूंगा जब भी फोन आता है टेम्पर्ड ग्लास लगवा लीजिए। अब आईकू में बहुत बार ऐसा होता है ना कि ऑफलाइन मार्केट में टेम्पर्ड ग्लास केसेस वगैरह नहीं मिलते हैं, तो ऑनलाइन आप ऑर्डर करके पहले दिन ही लगवा लीजिए अगर आप अपनी डिस्प्ले को सही सलामत चाहते हैं। लेकिन जितना हमने इसमें कंटेंट देखा भाई साहब मजा आया, आपको बिल्कुल भी फील नहीं होने देगा कि अट्ठारह हज़ार का फोन है, क्योंकि कलर्स तगड़े मिल जाते हैं, व्यूइंग एंगल्स तगड़े मिल जाते हैं, डीप ब्लैक्स तगड़े मिलते हैं। साथ ही साथ नेटफ्लिक्स में एच डी आर का सर्टिफिकेशन भी यहाँ पर मिलता है। मतलब तीस चालीस हजार वाले फोन भी नहीं दे रहे हैं, जैसे नथिंग फोन टू में नहीं मिलता, यहाँ पर आपको मिल रहा है। उसके साथ Amazon Prime Netflix में फुल एच डी कंटेंट का भी सपोर्ट मिल जाता है। अच्छे से कंटेंट बाजी आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। यूट्यूब में भी four K H D R sixty F P S video आराम से चलती है। तो I don't know iQOO वाले क्या जादू करते, हर चीज आपको मतलब ना ऐसे परोस के दे रहे हैं कि लो भाई ये भी लो, ये भी लो, यहाँ से भी लो, सब ले लो, लेकिन पैसे कम दो। कैसे कर लेते हैं। इसके अलावा बेजल्स में चिन थोड़ा सा बड़ा है, लेकिन जिस रेंज में आ रहा है बाकी सारी चीजें मिल रही है, तो ये कॉम्प्रोमाइज हम कर सकते हैं। अठारह सौ निट्स की पीक ब्राइटनेस भी मिल जाती है, आउटडोर में कोई दिक्कत नहीं आती है। एंड एस जी एस की आई केयर सर्टिफिकेशन भी मिलता है, तो लो लाइट में अगर बहुत ज्यादा यूज करते हो तो बहुत ज्यादा ब्लू रेज नहीं एमिट करेगा, आपकी आंखें भी सुरक्षित रहेगी। साथ ही साथ टच भी काफी रिस्पॉन्सिव है, मतलब आप टच करोगे सर करके चल जाता है। और एक अच्छा इनिशिएटिव लिया है कि आपको सेटिंग में हायर रिफ्रेश रेट सेट करने का ऑप्शन मिल जाता है हर ऐप के लिए, तो कोई दिक्कत नहीं है, सब ऐप में मक्खन बाजी है। और डिस्प्ले के साथ साथ फोन फ्यूचर प्रूफ भी बन जाता है, क्योंकि आठ फाइव जी के बैंड मिलते हैं। अब कम बैंड सोच के ये मत सोचिए कि जियो नहीं चलेगा, एयरटेल नहीं चलेगा, सारे इंडियन सिम आराम से चल जाते हैं। साथ साथ Bluetooth five point three, WiFi six भी देखने को मिलता है, बट एन एफ सी नहीं है। एन एफ सी होता तो और मजा आता, क्योंकि बहुत सारे लोग आजकल कॉन्टैक्टलेस पेमेंट करते हैं, सब क्रेडिट कार्ड वाले हो गए, जानू मानू सोना के लिए लो शॉपिंग करो। इसके अलावा डुअल फाइव जी का सपोर्ट मिल जाता है, फाइव जी की स्पीड भी काफी तगड़ी आ रही थी, अपलोड एंड डाउनलोड दोनों ही। एंड फोर जी भी यहाँ पर अच्छे चल जाता है, लेकिन एक दिक्कत मैंने यहाँ पर फेस की कि four G carrier aggregation support नहीं मिल रहा था। यही सेम सिम मैं दूसरे फोन में यूज करता हूँ ना, उसमें आ रहा था, लेकिन यहाँ पर इसमें नहीं आ रहा था। होपफुली ये बग फिक्स हो जाएगा। क्या आप लोग के भी यूनिट में ऐसा इशू आ रहा है? कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताना। इसके अलावा फाइव जी कॉलिंग आप नहीं कर सकते हैं एंड प्रॉक्सिमिटी सेंसर भी डेडिकेटेड नहीं दिया गया, वर्चुअली दिया गया। तो कभी कभार जो है ऐसे कान के साइड में ले जाओगे तो स्क्रीन ब्लैक नहीं होगी, लेकिन कॉल रिकॉर्डिंग आप चुपके से कर सकते हैं, इसमें डिफॉल्ट डायलर मिलता है। नाउ ये जो पॉइंट है ना, इस पॉइंट के लिए बहुत सारी चीजें आपको ध्यान से सुननी है। बहुत सारे लोग इस पॉइंट की वजह से इस फोन को नहीं लेते हैं। आईकू में आता है फन टच ऑपरेटिंग सिस्टम। ये वही ऑपरेटिंग सिस्टम है जो वीवो के फोन मिलता है, क्योंकि वीवो इसकी पेरेंट कंपनी है, वीवो के अंडर ही आता है। तो एक चीज तो और क्लियर हो जाती है कि वीवो के सर्विस सेंटर में आप आईकू वाले फोन भी दिखा सकते हैं, और दूसरी चीज ये हो जाती है कि जैसा सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस वहां मिलेगा यहाँ पर भी वैसा उसके झलक आपको देखने को मिल जाएगी, सेम डिटो सॉफ्टवेयर मिलता है। तो फोन एंड्रॉइड फोर्टीन के साथ आया था, प्लस कंपनी ने प्रॉमिस किया दो मेजर अपडेट प्लस तीन साल के सिक्योरिटी पैच। इस रेंज में अंडर ट्वेंटी के में ठीक है कि इतने अपडेट मिलते हैं, क्योंकि कंपनी वाले रेगुलरली अपडेट देंगे ना, कोई इशू नहीं है। और आईक्यू वाले ना अपडेट्स पे काफी ध्यान देते हैं, रेगुलरली अपडेट्स देते रहते हैं। लेकिन उसके अलावा कुछ चीजें रेगुलरली यहाँ पर आपको मिल जाती है, जैसे फोन को फर्स्ट टाइम बूट किया था, ब्लोटवेयर्स बहुत देखने को मिलता है, सभी को ऑल्दो आप अनइंस्टॉल कर सकते हैं, तो थोड़ा दस पंद्रह मिनट स्टार्टिंग में देना पड़ेगा। लेकिन फोन बूट होने से पहले भी कुछ रिकमेंडेशन को आपको ऑफ रखनी है, इन सभी को ऑफ कर देना ताकि बाद में कोई फालतू के एड्स नोटिफिकेशन ना आए। एंड ये hot apps and hot games वाला ऑप्शन भी मिलता है, इसे आप डिसेबल कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ ऐप्स की नोटिफिकेशन को भी आपको डिसेबल करना है, अदरवाइज अननेसेसरी नोटिफिकेशन मिल जाएंगे, जैसे we app store की, then browser की, then I manager की। इनको ऑफ कर दिया, उसके बाद फोन आपका बिल्कुल क्लीन बन जाएगा। इनको नहीं करोगे ना तो एक चीज आप ऑब्जर्व करेंगे, जब भी किसी ऐप को अनइंस्टॉल करोगे ऊपर में एक रिकमेंडेशन दे देता है, भाई साहब ये नहीं तो ये सही, तो मैं नहीं तो कौन बे वो बे।
कर भी क्या सकता है यार।
तो पहली फुर्सत में इन सबको ऑफ करना है आपको। इसके अलावा लुक्स के बारे में बात करूँ ना तो बहुत सारे लोगों को लुक इसका बोरिंग लगता है। ऑल्दो अभी टाइम के साथ इन लोगों ने चेंजेस किए हैं, जैसे अभी आपको नए फनटच ऑपरेटिंग सिस्टम फोर्टीन में कुछ इस टाइप का लुक मिल जाता है, कंट्रोल सेंटर टोटली चेंज हो चुका है। एंड इसमें ना थोड़ा बोरिंगनेस तो है, लेकिन ऐसा नहीं है कि बोरिंगनेस की वजह से फीचर्स कम हो गए। फीचर्स आपको सारे दबा के बिल्कुल मिल जाते हैं, जैसे आपको ऐप लॉक मिल जाएगा, ऐप हाइड मिल जाएगा, डुअल ऐप्स मिल जाता है, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले मिल जाता है, इनफैक्ट थीमिंग का ऑप्शन भी मिल जाता है, पूरे फ़ोन का एक्सेंट कलर चेंज कर सकते हैं, क्योंकि काफ़ी क्लोज टू स्टॉक एंड्रॉइड वाले फीचर्स में भर भर के मिलते हैं। इसके अलावा गैलरी में कुछ ऑप्शंस मिल जाते हैं जो हेल्पफुल रहेंगे, जैसे आप किसी भी ऑब्जेक्ट को इरेज कर सकते हैं फोटो में से, किसी भी फोटो या वीडियो का रेजोल्यूशन भी चेंज कर सकते हैं, किसी भी ऐप को अगर स्मॉल विंडो बनाना है तो वो ऑप्शन भी मिल जाएगा। एंड ऊपर में आपको यहाँ पर एनलार्ज करने का, मिनिमाइज करने का और क्लोज करने का ऑप्शन मिलता है। बहुत बार ऐसा होता है ना कि ये ऑप्शन नहीं देते हैं तो लोग को पता नहीं रहता कहाँ को डालना है, तो ऐसे उंगली उंगली घुमा के होता नहीं हो चीज़। तो फीचर सारे दबा के मिल जाएंगे। एंड बहुत सारे ब्रांड्स ऐसे हैं ना जो अंडर ट्वेंटी थाउजेंड में प्रोसेसर अच्छा नहीं देंगे, जिसकी वजह से आपको एनिमेशन यहाँ पर देखने को नहीं मिलेंगे। लेकिन इस फोन में आपको एनिमेशन सुपर स्मूथ देखने को मिल जाते हैं, आपको ओपन करते हैं, क्लोज करते हैं, बहुत ही मक्खन जैसे एनिमेशन मिल जाते हैं। हमने बहुत फास्ट फास्ट भी ओपन क्लोज करने की कोशिश की, तब भी कोई जिटर लैग वगैरह हमने फेस नहीं किया। साथ ही साथ ऐप के बीच में स्विच कर स्विच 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 स्विच
मुंह से सुपारी निकाल के बात कर रहे बाबा।
स्विच करते हैं तब भी एनिमेशन मिलेंगे। तो सॉफ्टवेयर का ऐसा है कि लुक थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज कर सकते हैं, तो फीचर्स दबा के मिल जाएंगे। साथ ही साथ स्टेबल you आई भी है, आज के टाइम पे काफ़ी स्टेबल है, काफ़ी तगड़ी परफॉर्मेंस भी निकाल के देती है। अब परफॉर्मेंस की बात की है तो आ जाते हैं इसके प्रोसेसर पे। यहाँ पर आपको Dimensity seven two double zero का प्रोसेसर मिल जाता है, L P D D R four X RAM मिलती है, F S two point two की स्टोरेज मिलती है। अब ये U F S two point two की स्टोरेज से थोड़े से रीड राइट के स्कोर्स कम आए थे। इस चीज़ को चेक करने के लिए हमने ऐप को ओपन किया, क्लोज किया इनफैक्ट इसको Realme twelve Plus के साथ भी कंपेयर किया जिसमें U F S three point one मिलता है, तो वहां पर भी आप देख सकते हैं बहुत ज्यादा ऐसे मेजर डिफरेंस नहीं है, हल्का सा माइनर सा डिफरेंस है। तो डील ब्रेकर तो डेफिनेटली नहीं है ये। अगर ट्वेंटी थाउजेंड के ऊपर में ये U F S two point two use होता तब जो है दिक्कत वाली चीजें हो जाती, जैसे इस लाइट वाले फोन में हो रही है। लेकिन उसके अलावा सेवन पॉइंट टू लाख का एंटूटू स्कोर्स भी मिल जाते हैं एंड सी पी यू का थ्रॉटल टेस्ट भी किया, भाई साहब हरा भरा ग्राफ। बाकी गीकबेंच के स्कोर भी आपको अच्छे मिल जाते हैं। तो एक चीज बोलूं, day to day task multitasking बहुत ही मक्खन जैसे करा देगा, कोई दिक्कत नहीं है। एटीन थाउजेंड में मैं आपको बोलूंगा कि जितना मिलना चाहिए ना परफॉर्मेंस, उससे ज्यादा ही परफॉर्मेंस मिल रहा है यहाँ पर। एक टाइम पे ना बीस बीस हजार में लोगों ने स्नैपड्रैगन सिक्स नाइंटी फाइव खरीदा, OnePlus Nord C three Lite के बारे में बात कर रहा हूँ, तो कोई दिक्कत नहीं है। साथ ही साथ गेमिंग भी करते हैं ना, तो यहाँ पर कैजुअल से मॉडरेट लेवल की गेमिंग आराम से कर सकते हैं। स्मूथ एक्सट्रीम का ऑप्शन मिल जाता है, एच डी आर में भी फोर्टी एफ पी एस तक खेल सकते हैं। तो जितनी भी गेमिंग मैंने कही ना, average B G M I में एफ पी एस हमें फिफ्टी फाइव टू सिक्सटी के बीच में देखने को मिले। एंड मैं ये बोलूंगा ना कि पच्चीस हज़ार के फ़ोन भी ना फिफ्टी सिक्सटी एफ पी एस के बीच में फ्लक्चुएट होते हैं, ये पचपन से साठ के बीच में आपको कांस्टेंट परफॉर्मेंस देगा और कोई भी हीटिंग का इशू भी नहीं है, जायरोस्कोप भी ऑन पॉइंट एक्यूरेट मिल जाता है। और जब सॉफ्टवेयर स्टेबल होगा तो बैटरी बैकअप भी आपको काफ़ी स्टेबल देखने को मिलेगा। यहाँ पर पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिलती है। तो जितना हमने अभी तक फ़ोन को यूज़ किया, नॉर्मल टू मॉडरेट लेवल में ना आराम से आठ से नौ घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम आपको मिल जाता है। नॉर्मल टू मॉडरेट मतलब कि आपने रील्स वगैरह स्क्रॉल किए, शॉर्ट्स देख लिए, कुछ यूट्यूब में वीडियोस देखी, कुछ इनकॉग्निटो मोड में पढ़ाई की चीज़ें देख ली, थोड़ी देर गेमिंग कर ली, तो भी आराम से आठ दस घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम आपको मिल जाएगा। प्लस फाइव जी में कोई आइडल ड्रेन का इशू भी मैंने फेस नहीं किया। एंड यहाँ पर चौवालीस वॉट की फास्ट चार्जिंग मिलती है जो अप्रॉक्स सेवेंटी मिनट्स में फुल चार्ज कर देगा। देखा जाए तो सड़सठ वॉट बाकी अदर ब्रांड्स दे रहे हैं, लेकिन बाकी सारी ब्रांड्स ना बाकी सारी चीजें नहीं दे रहे हैं जो ये फोन दे रहे हैं। ना अगर बात करें कैमरा के बारे में ना, यहाँ पर आप सुपर इंप्रेस होने वाले हो, क्योंकि इन लोगों ने फालतू सेंसर्स नहीं दिए, जैसे आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड नहीं दिया है, दो मेगापिक्सल का मैक्रो नहीं दिया है, दो मेगापिक्सल का बोके जरूर दिया है, साथ ही साथ पचास मेगापिक्सल का ओ I S sensor भी दे दिया, फ्रंट में सोलह मेगापिक्सल का शूटर मिल जाता है। तो सबसे पहले बात करूँ फ्रंट कैमरा के बारे में, काफी क्लोज टू नेचुरल फोटोज यहाँ पर निकल के आ जाती है। हल्की सी वाइटिश टोन लग सकती है, लेकिन दिखने में काफी अपीलिंग है, मतलब on the go social media type की आपको फोटो मिल जाएगी। इनफैक्ट डिटेलिंग भी यहाँ पर काफी तगड़ी मिल जाती है, लाइट को भी अच्छे से बैलेंस कर लेता है नॉर्मल एंड पोर्ट्रेट दोनों ही मोड में। साथ ही साथ पोर्ट्रेट मोड में एज डिटेक्शन भी प्रॉपरली कर लेता है, वहां पर भी कोई दिक्कत नहीं है। और लो लाइट में फ्रंट कैमरा भी ना काफी अच्छा परफॉर्म करता है। जस्ट एक चीज मैंने ऑब्जर्व की, जब हम फोटो लेते हैं ना फ्रंट कैमरा से, थोड़ा ये पार्ट ज्यादा क्रॉप कर देता है, मतलब हम ज्यादा वाइड दिख सकते थे। जैसे हमने Realme twelve Plus के साथ इसे कंपेयर किया तो आप देख सकते हो उसकी फोटोज में ज्यादा फील्ड ऑफ व्यू आ रहा है, और ये चीज इसके नॉर्मल मोड और पोर्ट्रेट मोड दोनों में ही होता है। अगर बात करें बैक कैमरा से, यहाँ पर भी सेम सिनेरियो देखने को मिल जाता है, काफी क्लोज टू नेचुरल फोटोज निकाल के आपको दे देता है, लाइटिंग को भी अच्छे से कैप्चर कर लेता है, डिटेलिंग भी यहाँ पर काफी तगड़ी मिल जाती है। किसी किसी सिनेरियो में हल्का सा थोड़ा सैचुरेटेड ज्यादा करता है, लेकिन ऐसा नहीं लगता कि ओवर प्रोसेस कर दिए, तो फोटोज ठीक आती है, मतलब on the go social media type वाली फोटोज हैं, बाकी फोन जितने आ रहे हैं ना इस रेंज में, जैसे पोको एक्स सिक्स हो गया या Realme twelve plus हो गया, उनसे काफी बेटर कलर साइंस देता है, मतलब better. And normal and portrait mode दोनों में ही लाइट को अच्छे से बैलेंस कर लेता है। पोर्ट्रेट मोड में एज डिटेक्शन भी प्रॉपरली होता है, लेकिन एक चीज मैंने देखी, थोड़ा सा अगर आप कैमरा से दूर हैं तब ये ब्लर करने में सक्षम नहीं रहता है। और इनफैक्ट पोर्ट्रेट मोड में टू एक्स जूम भी मिल जाता है, जिसमें थोड़ा और डेप्थ इफेक्ट आपको देखने को मिल जाएगा। एंड नाइट मोड में भी ये काफी अच्छा परफॉर्म करता है। ये फोटोज ऑलमोस्ट डार्क सिनारियो में मैंने लिए, तो यहाँ पर भी इसने लाइट को काफी अच्छे से कैप्चर किया है। साथ ही साथ बैक में आपको four K thirty F P S का सपोर्ट मिल जाता है, वहां पर स्टेबलाइजेशन भी देखने को मिलती है। और फ्रंट में आपको full H D thirty F P S का सपोर्ट मिल जाता है स्टेबलाइजेशन के साथ, वहां पर भी क्वालिटी अच्छी देखने को मिल जाती है। तो वीडियो वाला डिपार्टमेंट भी अच्छा है, फोटो वाला डिपार्टमेंट भी अच्छा है, जस्ट अल्ट्रा वाइड नहीं यहाँ पर। And I don't think so कि वो डील ब्रेकर है। सो iQOO Z nine अठारह हजार में एक super perfect value for money phone बन जाता है। क्यों? सारी चीजें आपको यहाँ पर बैलेंस मिलती है, जैसे डिस्प्ले अच्छी है, बिल्ड भी ठीक मिल जाती है, कनेक्टिविटी भी सारी तगड़ी है, सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस अच्छा मिल जाता है, परफॉर्मेंस टॉप नॉच मिलता है, कैमरा भी आपको तगड़े मिल जाते हैं फोर के रिकॉर्डिंग के साथ। और क्या लोगे भाई साहब अठारह हज़ार में, इससे ज़्यादा value for money I don't think so कोई और फोन बनाता है। एक और फोन का नाम आ रहा होगा vivo T three, तो समझ लीजिए खाना यहाँ से खाओ या खाना वहां से खाओ। स्टार्टिंग में बताया था वीवो के अंडर में आता है, तो फोन दोनों सेम है, जस्ट वो वीवो के अंडर में लॉन्च हुआ है या आईक्यू के अंडर। तो दोनों में से कोई भी फोन लोगे, सेम जो चीजें मैंने बताई वही एक्सपीरियंस करोगे, इसके अलावा और कुछ एक्सपीरियंस नहीं करोगे। बाकी होपफुली आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, एंड कुछ सुझाव हो तो वो भी कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं, एंड कुछ डाउट हो तो भी कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। हम मिलते हैं ऐसी किसी न्यू इंटरेस्टिंग दस वीडियो के साथ। टिल then, जय हिंद, take care and stay fit. भाई साहब गर्मी बहुत है।